हैं, भले पांच उंगलियां अलग अलग हैं, लेकिन ये पांचों मिल के ही पंजा बनता है। तो ठीक उसी प्रकार अगर इसको लग रहा है कि अरे इसका नुकसान सरकार कर रही है, मेरा नहीं ना कर रही है, इस ख्वाब में यहाँ सब चल रहा है। आज अगर सभी लोग आंदोलन नहीं कर रहे हैं तो रीजन यही है कि इनको लगता है कि नुकसान सरकार इसका कर रही है, लेकिन भैया जब इसका नुकसान होगा ना तो इस पंजे को दर्द होगा, याद रखिएगा, इस पंजा बदसूरत बन जाएगा। तो इसलिए आज समय है कि किसका नुकसान है मायने नहीं है, राज्य का नुकसान हो रहा है, राज्य के किसी का नुकसान है, आपका भी नुकसान हो रहा है, इसलिए सबको आवाज गूंज करनी चाहिए। नहीं तो फिर आप सोचते रह जाएंगे कि, कि भाई कानी का नुकसान है तो बूढ़ी काहे बोलेगी, और इसका नुकसान हो रहा है तो ये काहे बोलेगी, और लास्ट में पता चलेगा कि कुछ नहीं बचेगा। तो इसलिए मेरा संदेश यही होगा कि ये कतई उचित नहीं है।
तो Jbkss टीम को लेकर के अभी कुछ सोच रहे हैं क्या, इसको बड़ा करना या पार्टी तरह का जो है कुछ करना या क्या, क्या सोच रहे हैं अभी Jbkss टीम को लेकर?
हम लोग एक चाहते हैं कि भले आंदोलन हो रहा है, सभाएं हो रही है, लेकिन ground level, root level, ground level पर हमारा संगठन उतनी मजबूती के साथ नहीं फैला है। अगर उतनी मजबूती के साथ फैला होता तो आंदोलन और थोड़ा सा विकराल देखने को मिलता। क्योंकि इसलिए लोगों को हम लोग पहले ऐड करने का प्रयास कर रहे हैं, सदस्यता अभियान चलाएंगे, फिर सदस्य बनाने का कार्य किया जाएगा। और जब भी कोई मूवमेंट होगा तो जैसे कि मूवमेंट कहीं होता है तो हर जगह हम लोग को जाना पड़ता है, तो यदि हमारा संगठन होगा तो हम लोग हर जगह क्यों जाएंगे, वहाँ उस संगठन के जो नेतृत्व करता है वे लोग उस आंदोलन में भागीदारी लेंगे। तो इसलिए प्रयास रहेगा कि संगठन का ग्राउंड लेवल पर विस्तार किया जाए।
अच्छा, आप लगातार डेढ़ साल से जो है सभाएं कर रहे थे और आज भी सभाएं हो रही है, लेकिन पहले और अभी के मुकाबले कहीं ना कहीं सभाएं अभी कम देखने को मिल रही है, तो क्या है दादा?
देखिए, जब हम लोग पहले सभाएं कर रहे थे तो हम लोग को किसी भी, हम लोग सोचे सिर्फ आंदोलन ही होगा, लेकिन अब लंबा हम लोग को लगता है कि, कि डायरेक्ट हो या इनडायरेक्ट हो, पॉलिटिकल रिफॉर्म करने के लिए हम लोग को प्रयास करना होगा। तो इसलिए अब हम लोग जो है कि अलग अलग गांवों में, अलग अलग समुदाय के बीच, अलग अलग संगठनों के बीच जाकर हम लोग अपना आइडियाज रख रहे हैं। चांडे में काफ़ी देर बैठे हैं, वहाँ के जो स्थानीय हालात हैं उस पर चर्चा हुई। तो ठीक उसी प्रकार अब थोड़ा सा हम लोग अलग रणनीति के तहत कार्य कर रहे हैं। और कुल मिलाकर कहा जाए कि विधि व्यवस्था जहाँ से बनती है, जहाँ से बदलती है, उस दिशा में हम लोग भी कार्य कर रहे हैं कि वहाँ हमारे नौजवान पहुँचे और अपना योगदान इस राज्य के लिए दें।
अंतिम में दादा अपने राज्यवासियों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
देखिए, राज्यवासियों को हम वही संदेश देना चाहेंगे कि अगर वे चाहते हैं कि राज्य को बचा कर रखे, राज्य के हितार्थ के लिए कुछ काम हो, तो उसके लिए आवाज़ को गूंजना होगा, गूंज करना होगा। आज देखिए, राज्य सरकार क्यों नहीं मने पीछे आ रही, बैक पे कहा नहीं आ रही, वो जानती है कि झारखंड के लोगों की जरूरत शिक्षा नहीं है, यहाँ के लोगों की जरूरत स्वास्थ्य नहीं है, यहाँ के लोगों की जरूरत नौकरी नहीं है, यहाँ के लोगों की जरूरत है मुर्गा दारू चखना, और वो पाँच साल में मिल जाएगा। ये जानती है, राज्य सरकार जानती है। अभी बताइए ना, रघुवर सरकार आई थी, पेंट का रंग बदल दी, लाल कर दी, हेमंत सरकार आई, पेंट का रंग हरा कर दी। एजुकेशन में क्या बदलाव आया, सिलेबस में क्या बदलाव आया, क्या माने तकनीकी क्या बदलाव आया शिक्षा को लेकर, कुछ परिवर्तन? जी नहीं, जैसा था वैसा आज भी है। आज भी हमको लगता है जब भी मिडिल क्लास में चले जाए, मिडिल स्कूल में, मुझे लगता है बहुत दस प्रतिशत लोग ही हैं जो शायद अपना माने पूरा बायोडाटा ठीक से और सुंदर लिख पाते हैं। तो इस कंडीशन के साथ आज राज्य है।
हमारे आसपास का उदाहरण हम दे रहे हैं, बाकी अगर आपके बोकारो जिले में अगर अच्छा है तो हो सकता है, तो लेकिन जहाँ जहाँ तक हमारे राज्य का, हमारे आसपास के क्षेत्रों का सवाल है, तो यहाँ जो हम लोग देख पाए उसी बात को कह रहे हैं। बहुत खराब लगता है, लेकिन क्या कर सकते हैं। बच्चे पहले Slate लेकर जाते थे, हम प्लेट लेकर खिचड़ी खाने जा रहे हैं। यही है शिक्षा व्यवस्था हमारी। तो केवल यहाँ स्कूल और कपड़ों का रंग बदला जा रहा है, यहाँ जो व्यवस्था है उसको नहीं बदला जा रहा है। तो कुल मिलाकर राज्य सरकार जानती है कि यहाँ के लोगों को क्या चाहिए। यहाँ के लोगों को शिक्षा नहीं चाहिए, रोजगार नहीं चाहिए, यहाँ के लोगों को स्वास्थ्य नहीं चाहिए, यहाँ के लोगों को चिकन मटन दारू चखना मुर्गा चाहिए और 2024 में मिल जाएगा, इसी की तैयारी में है सरकार। इसीलिए आज पीछे नहीं हट रहा है। उसके बाद उनको लगता है भाई कि एक कुछ लोग उनके साथ अंधसमर्थक भी एक बहुत जोरदार होता है कि कुछ करे, गलत करे या जो करे। नहीं था कि राजा ने कहा रात है, रानी ने कहा रात है, मंत्री ने कहा रात है, संतरी ने कहा रात है, पहरेदार ने कहा रात है, पर यह सुबह सुबह की बात है। तो ठीक उसी प्रकार राजा जी जो बोल दें, बहुत सारे लोग आंख बंद करके मान जाते हैं। वही हाल हमारा यहाँ है। बहुत लोगों को लगता है, जैसे कि देखिए, ये हमने आपको स्पष्ट कहा कि झारखंड भी अलग अलग तरीके से है, अलग अलग समुदाय हैं, अलग अलग भाषा है, अलग अलग परंपराएं हैं। तो कुछ लोगों को ये लगता है कि भाई नुकसान अगला का हो रहा है ना, भले वो झारखंडी क्यों ना है, लेकिन नुकसान नुकसान उसका हो रहा है, हमको क्या। लेकिन उनको आभास नहीं है कि जो भी है, भले पांच उंगलियां अलग अलग हैं, लेकिन ये पांचों मिलके ही पंजा बनता है। तो ठीक उसी प्रकार अगर इसको लग रहा है कि अरे इसका नुकसान सरकार कर रही है, मेरा नहीं ना कर रही है, इस ख्वाब में यहाँ सब चल रहा है। आज अगर सभी लोग आंदोलन नहीं कर रहे हैं तो रीजन यही है कि इनको लगता है कि नुकसान सरकार इसका कर रही है, लेकिन भैया जब इसका नुकसान होगा ना तो इस पंजे को दर्द होगा, याद रखिएगा, इस पंजाब बदसूरत बन जाएगा। तो इसीलिए आज समय है कि किसका नुकसान है मायने नहीं है, राज्य का नुकसान हो रहा है, राज्य के किसी का नुकसान है, आपका भी नुकसान हो रहा है, इसीलिए सबको आवाज गूंज करनी चाहिए। नहीं तो फिर आप सोचते रह जाएंगे कि, कि भाई कानी का नुकसान है तो बूढ़ी काहे बोलेगी, और इसका नुकसान हो रहा है तो ये काहे बोलेगी, और लास्ट में पता चलेगा कि कुछ नहीं बचेगा। तो इसलिए मेरा संदेश यही होगा कि आज अपनी राजनीतिक समझ होनी चाहिए। हमारे लोगों में राजनीतिक समझ नहीं है, पॉलिटिकल समझ नहीं हो पाने के कारण आज ये दुर्दशा है। अगर पॉलिटिकल समझ रहेगी और पॉलिटिकल लोगों को डर रहेगा तो जाहिर सी बात है दो दिन में नीतियां बनती हैं, लेकिन डर नहीं है, वो जानती हैं। डर क्यों नहीं है? क्योंकि जानती हैं कि हम लोगों को बिके हुए मतदाता हैं हमारे। तो इन्हीं चीज़ों के कारण आज राज्य सरकार माने खुले सांड की तरह जो मन बुझा रहा है कर रहा है। साठ चालीस क्या उनको मन करे तो पचास पचास भी कर सकती थी ये तो। और ऐसे भी तो ओबीसी का इतना विरोधी है कि अगर हमको लगता है ओबीसी को जीरो कर दिया जाए तो बाकी पचास से भी क्या माने कम हो जाएगा, चौवालीस और छप्पन हो जाएगा शायद, नहीं छियालीस हो जाएगा। तो हमको लगता है ये चालीस साठ भी कर सकती है, इस तरह की गवर्नमेंट है, क्योंकि इन्हें कोई वास्ता नहीं है। ये भविष्य का नहीं सोच रहे हैं कि भविष्य की डेमोग्राफी कैसे बदली जाएगी। और सबसे बेवकूफ़ है, इनको तो बोल दिए काहे ले बाहरी प्रेम कर रहे हैं। एक भी जहां जहां बाहरी वोटर है आपका एगो जेएमएम का सीट नहीं है, एगो दिखा दीजिए। धनबाद में जिंदगी में नहीं आएगा, बोकारो में जिंदगी में नहीं आएगा, फिर भी इनको धनबाद और बोकारो का जो माने अतिक्रमण में आके बसा है उनसे, उनसे प्रेम है। चालीस किन के लिए है? जो लोग कब्जाधारी हैं, जो लोग अतिक्रमणकारी हैं, जो लोग अन्य राज्यों के हैं, उनके लिए चालीस है। तो इनको समझ में नहीं आता है। रांची में जो भी अतिक्रमणकारी हैं, क्या जेएमएम को वोट देंगे? नहीं देंगे, कभी नहीं देंगे, लोकल लोगों को देंगे ही नहीं। लेकिन फिर भी झारखंड के लोग सोचते हैं कि नहीं हम कंफर्ट हैं, तो अगर कंफर्ट ही होते हैं हम बाकी लोगों के साथ तो अलग राज्य क्यों लेते?
झारखंड में एक एकजुटता दिखाने की ज़रूरत है। तो अभी हमारे साथ में टाइगर जयराम महतो जी थे, उनसे हम लोग थोड़ा सा जाने कि बहुत बहुत धन्यवाद दादा, जोहार।
धन्यवाद, जोहार।